नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का government education में। मेरा नाम है जितेंद्र, आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों चलिए हम आगे के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो कि group two sub group four में आए हुए क्वेश्चन है और इसमें जो है वो जनरल साइंस के क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपने इससे पहले के वीडियो नहीं देखे है तो यहाँ पर एक आई का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके आपको सारी वीडियो की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो वहाँ से आप सारे वीडियो एक साथ देख सकते हो और किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा। बाकी आप जेल प्रहरी या किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो साइंस जो है वो ऑलमोस्ट सभी में सेम आता है, तो ये आपके जो आने वाला जेल प्रहरी का एग्जाम है उसके लिए भी बेनिफिशियल है। ओके, तो चलिए हम फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि एक सतह पर चलती हुई गेंद इसका उदाहरण है। तो कोई गेंद है वो सतह पर क्या होती है, लुढ़कती है। ओके, लुढ़कती है, गोल गोल लुढ़कती जाती है। तो यहाँ पर आंसर दिए हुए हैं सर्पी घर्षण यानी स्लाइडिंग घर्षण, फ्लूइड फ्रिक्शन द्रव घर्षण, स्टैटिक फ्रिक्शन स्थैतिक घर्षण, और बात की जाए तो रोलिंग फ्रिक्शन। तो ये क्या हो जाएगा, रोल यानी घूमती हुई जा रही है, रोल करते हुए जा रही है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी ऑप्शन। स्लाइडिंग फ्रिक्शन क्या होता है, जैसे आप किसी पे फिसलते हो, जैसे बर्फ़ पे स्लाइडिंग होती है ना, बर्फ़ पे स्लाइडिंग करते हैं लोग तो वो स्लाइडिंग हो जाती है, फ्लूइड में वाटर का आ जाता है। स्टैटिक जो रहता है वो एक जगह ही रहता है, वहीं पे फ्रिक्शन होता रहता है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि नेत्र दोष से पीड़ित व्यक्ति आसपास की वस्तुओं को नहीं देख सकता लेकिन बहुत दूर की वस्तुओं को देख सकता है। यह इस तरह का जो है वो व्यक्ति किससे पीड़ित है? तो वो आसपास की वस्तुएं नहीं देख रहा है लेकिन दूर की वस्तुओं को देखता है। तो दूर दूर की वस्तुओं को अगर दिख रही हैं तो उसे बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया, यानी दूर दृष्टि दोष भी बोलते हैं या दीर्घ दृष्टि दोष भी बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका आंसर हो जाएगा ए बी ऑप्शन। ओके, और इससे जो इलाज है, इसमें जो लेंस यूज करते हैं, चश्मे में जो लेंस यूज करते हैं वो होता है कॉन्वेक्स लेंस, यानी उत्तल दर्पण, वो उत्तल लेंस, तो इसमें यूज किया जाता है। और निकट दृष्टि दोष क्या होता है, उसको आसपास की चीज़ें तो दिखाई देगी लेकिन दूर की चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं, तो इसमें जो है वो अवतल दर्प लेंस का यूज करते हैं, कॉनकेव लेंस का यूज किया जाता है। तो इन दोनों को ही आपको याद रखना है। ओके, कलर ब्लाइंडनेस क्या होता है, कलर ब्लाइंडनेस जिनके जो कॉन सेल होते हैं उनके वीक हो जाते हैं तो वो कलर जो है वो देखने में असमर्थ होते हैं, उन्हें जो है फ़र्क समझ में नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, बिजली के तारों और डोरियों को ढकने के लिए प्लास्टिक कवर का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि, तो जाहिर सी बात है डोरी में वायर है अंदर, प्लास्टिक कवर हम यूज कर रहे हैं तो बिजली बाहर नहीं आएगी। तो बिजली का क्या होता है, ये बैड कंडक्टर होता है। ओके, यानी जो प्लास्टिक है वो बिजली को पूरी तरह से जो है वो संवाहक नहीं होता है, यानी बैड कंडक्टर होता है। तो यहाँ पर देखिए plastic are bad conductor of electricity, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए क्या बोला गया है कि जब एसिटिक अम्ल सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ क्रिया करता है तो होता है। तो एसिटिक अम्ल एसिटिक अम्ल होता है C H three C H three C double O H होता है। और बात की जाए तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है N A H C O three, तो ये होता है। तो ये जब क्रिया करते हैं तो हम सी ओ टू जो है वो रिलीज होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा B option, C O two और वाटर रिलीज होता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कीट भक्षी पौधे पहचानिए। तो कीट भक्षी जो रहते हैं आपने देखा होंगे कुछ इस तरीके का जो रहता है और यहाँ पर थोड़े थोड़े से कांटे लगे रहते हैं। तो जैसे ही आप इसमें उंगली दोगे या कोई कीट आता है तो वो क्या है बंद कर लेता है, तो वो कीटों को जो है वो खाता है। तो वो होते हैं पिचर प्लांट यानी घटपर्णी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। बाकी देखिए कट कट क्या होता है, ये अमरबेल की तरह होता है। आपने देखा होगा कि पीले कलर की जो रहती है वो पैरासाइट होता है, जिसे अमरबेल भी बोलते हैं, तो वही जो है वो अमरबेल होती है। ओके, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर निम्नलिखित में से जड़ी बूटियाँ पहचानिए। तो जड़ी बूटी पहचाननी है, देखिए तुलसी, गुलाब, आम, नारियल। तो तुलसी का जो है हम एक तरीके से जड़ी बूटी के यूज में करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि वो प्लास्टिक जिनका कोई रंग नहीं होता है और भोजन संग्रहण करने में प्रयोग किए जाते हैं। तो भोजन संग्रहण करने में जो प्रयोग किए जाते हैं हम उन्हें कहते हैं ल्यूकोप्लास्ट। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन। ल्यूकोप्लास्ट क्या होता है? ल्यूकोप्लास्ट जो प्लांट रहते हैं तो उसमें क्या रहता है, ये जो है वो फोटोसिंथेटिक क्रिया नहीं करते हैं, ठीक है। ये ऐसी जगह प्रेजेंट रहते हैं फोटोसिंथेटिक क्रिया नहीं होती है। जैसे कि बात की जाए रूट के, तो ज़मीन के अंदर रूट है, ये बबल्स की तरह होते हैं कुछ ऐसे ऐसे, ठीक है, बबल्स की तरह होते हैं। तो रूट में हो गया, सीड हो गए, जो बीज रहते हैं, तो इनमें फोटोसिंथेटिक क्रिया नहीं होती है, तो याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान, तो जब प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है तो आपको पता होगा कि ये पौध है, यहाँ से सन के सोलर लाइट के थ्रू जो है वो ये फोटोसिंथेटिक होती है और पेड़ पत्तियों में जो क्लोरोफिल होता है उसमें जो रहती है ऑक्सीजन रिलीज करती है, कार्बन डाइऑक्साइड लेती है। तो ये क्रिया जो होती है वो सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन करती है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, एक एफएम रेडियो स्टेशन 98.3 एम एच हर्ट्ज पर हिंदी गाने प्रसारित करता है, तो 98.3 एम एच हर्ट्ज संदर्भित करता है। तो ये क्या है? तो ये दरअसल जो है वो फ्रिक्वेंसी होती है। ये 98.3 जो है ये फ्रिक्वेंसी है, आवृत्ति है। तो ये आपको याद है यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, इट्स फ्रिक्वेंसी 98.3 हर्ट्ज, यानी डी ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा।
ओके, अच्छा यहाँ पर एम भी लगा हुआ है, तो एम लगा हुआ है तो मिलियन हो जाएगा, तो यहाँ पर हर्ट्ज केवल नहीं आएगा, मिलियन हर्ट्ज आएगा। तो फ्रिक्वेंसी होती है तो मिलियन हर्ट्ज जो है इसका आंसर हो जाएगा। मिलियन एम नहीं देख पाया तो मिलियन हर्ट्ज जो है इसका आंसर होगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, वृद्धि हार्मोन इसमें से उत्पादित होता है। तो वृद्धि हार्मोन आपको पता होगा, जिसे हम जीएच भी कहते हैं, ग्रोथ हार्मोन कहा जाता है इसको। और ये जो है वो पिट्यूटरी ग्लैंड में जो है वो पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा जो है ये होता है, जिसकी मनुष्य से हाइट बढ़ती है, जिसकी बाकी चीज़ों का जो है वो विकसित होता है। तो ये पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, बहुत ही छोटा होता है, इसे मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं हम पिट्यूटरी ग्लैंड को। एड्रिनल ग्लैंड का होता है, इसे इमरजेंसी ग्लैंड कहा जाता है। थायराइड ग्लैंड आपको पता हो यहाँ पर गले में होता है, जिससे आयोडीन की कमी से गॉट्रिक रोज हो जाता है, तो ये भी याद रखना है। पेनक्रिया जो हो, होता है ये बात की जाए तो मिक्स ग्लैंड इसे बोलते हैं, ये जो है वो हार्मोन और एंजाइम दोनों रिलीज करता है, तो इसे भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, पानी की सतह पर शैवाल की घनी फलन कहलाती है। तो आपने देखा होगा कि पानी तालाब है, उसमें जो है वो ऐसे नीले नीले हरे कलर की जो है वो परत जम जाती है, तो वो क्या होता है, एल्गाई होता है, और एल्गाई का फलना होता है, यानी शैवाल का फैलना होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, शुक्र ग्रह का वातावरण जो है वो बहुत मोटा है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि 97% जो है यहाँ पर सी ओ टू प्रेजेंट है, तो कार्बन डाइऑक्साइड है, तो वीनस यानी शुक्र ग्रह पर, ठीक है। यह हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, तो ये भी आपको याद रखना है। ये इसे जो है वो सूर्य, बात की जाए तो दिन का जो है वो सुबह का चाँद और रात का चाँद भी कहा जाता है। ये अर्थ ट्विंस है, ओके, मतलब इसको अर्थ की जो है वो सिस्टर कहा जाता है, तो ये भी याद रखना है आपको। चमकीला ग्रह कहते हैं इसको, ये भी सब आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, नमक के घोल में सकारात्मक आवेशित कणों को कहा जाता है, जो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। नमक का घोल है एन ए सी एल में, तो जो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं उनको क्या बोला जाता है, उन्हें बोलते हैं कैटाइंस, यानी कैटाइंस को बोलते हैं धनायंस। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, एक प्राकृतिक परिघटना जिसमें आसमान से एक गहरे कीपदार बादल जमीन पर पहुँचते हैं। तो आपने देखा होगा कुछ कीपदार जो है वो ऐसे ऐसे बादल घूमते हैं, तो वो क्या होता है, बवंडर होता है, टेरोनॉइड उसे बोलते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ये ऑप्शन। आपने गर्मियों के टाइम पे देखा होगा एकदम जो है वो वायु हवा चलती है तो कुछ ऐसे गोल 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 करके नहीं सबको उड़ा ले जाती है अपने ऊपर की तरफ, पॉलीथीन वगैरह, तो वो क्या होता है, बवंडर होता है।
अगला क्वेश्चन है, जब एक पदार्थ गर्म हो जाता है तो जब कोई पदार्थ होगा तो उसमें कणों की जो कणों की उसकी कणों की जो है वो ऊर्जा बढ़ जाती है, तो वो क्या होता है, कणों की गतिज ऊर्जा जो है वो बढ़ जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा कणों की गतिज ऊर्जा जो है वो बढ़ जाती है, काइनेटिक एनर्जी। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए ऑप्शन। काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम बी स्क्वायर। अगर किसी का वेग दो गुना बढ़ाया जाता है तो काइनेटिक एनर्जी उसकी कितनी बढ़ जाएगी, चार गुना, क्योंकि वी स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ से दो का हो जाएगा चार। तो ये भी याद रखना है आपको, ऐसे क्वेश्चन जो है पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि थर्मामीटरों में पारे का उपयोग क्यों किया जाता है। थर्मामीटर में पारे का यूज इसलिए करते हैं क्योंकि वो जो है वो ऊष्मा की सुचालक होती है, इसलिए यूज करते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऊष्मा का सुचालक होता है। और ये एक ऐसी धातु है जो कि रूम टेम्परेचर पर जो है वो लिक्विड अवस्था में पाई जाती है, लिक्विड अवस्था में पाई जाती है, तो ये भी याद रखना है। और बाकी अधातु अगर आपसे पूछ लिया है तो ब्रोमीन। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, मेढकों में अंडे से निकलकर डैश विकसित होते हैं। तो मेढक के जो अंडे होते हैं तो उनसे जो है वो टैडपोल जो है वो विकसित होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, सीएनजी का मुख्य घटक क्या होता है। तो सीएनजी जो रहती है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो होती है, इसमें 95% के करीबन जो है वो मीथेन होती है। ओके, बाकी और भी गैसें होती हैं जैसे कि मीथेन होती तो मीथेन होती है, प्रो ब्यूटेन, प्रोपेन, ईथेन, ये भी प्रेजेंट रहती हैं। तो पहली मेनली जो मेजर जो पार्ट रहता है वो मीथेन का होता है। एलपीजी क्या होती है, एलपीजी होती है liquefied petroleum gas, liquefied petroleum gas होती है। और इसमें जो मेनली जो रहती है वो ब्यूटेन होती है एंड आइसोब्यूटेन। ओके, ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन ये दोनों ही प्रेजेंट रहती हैं। आइसोब्यूटेन और प्रोपेन ये तीनों ही आपको याद रखना है, लेकिन ब्यूटेन जो रहती है मेनली प्रेजेंट रहती है, जो प्रोपेन रहती है बहुत ही कम अवस्था में रहती है। सिलेंडर में जो बदबू आती है, आपने देखा होगा लीक जब सिलेंडर होता है तो उसमें जो है वो एक बदबू आती है, तो वो किसकी वजह से होती है, वो मरकैप्टन की वजह से होती है। अगर आपसे पूरा पूछ लिया जाए तो ethyl mercaptan, okay, ethyl mercaptan जो है वो उसमें मिला दिया जाता है, जिसकी वजह से हमें पता पड़ता है कि एलपीजी जो सिलेंडर होता है हम घरों में यूज करते हैं वो लीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वरना हमें जो है वो एलपीजी जो गैस अगर मरकैप्टन नहीं मिलाएंगे तो हमें पता नहीं पड़ेगा, और जो है वो अगर कुछ भी खुला हुआ है तो वो हमें पता ही नहीं पड़ेगा क्योंकि बदबू ही नहीं आएगी। तो इसीलिए हम जो है वो एथाइल मरकैप्टन मिलाते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, एक विद्युत सेल में टर्मिनल होते हैं। कोई विद्युत सेल है, इलेक्ट्रिक सेल है, तो जाहिर सी बात है उसमें दो ही टर्मिनल होते हैं, एक होता है प्लस एक होता है माइनस। ठीक है, एक होता है प्लस एक होता है माइनस।
कैथोड जो है वो प्लस को कहते हैं, एनोड जो है वो नेगेटिव चार्ज को कहते हैं, एनोड। कैथोड पर जो है वो जिंक धातु जो है वो यहाँ पर जमा होती है, तो ये भी पूछ लिया जाता है, तो याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, सिंचाई का सबसे महंगा लेकिन सबसे कारगर तरीका क्या है? तो सिंचाई का जो महंगा और सबसे कारगर तरीका जो है वो चुनाव द्वारा सिंचाई, चुनाव चुनाव द्वारा सिंचाई जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। जो जिस जगह ज़रूरत है तो वहीं पर सिर्फ सिंचाई करना होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, पानी का विसंक्रमण रोकने के लिए अधातु का इस्तेमाल किया जाता है। तो कई बार मैंने बताया हुआ है कि पानी का शुद्धिकरण करने के लिए या डिसइनफेक्टेड वाटर जो है वो यूज हमें बनाने के लिए क्लोरीन का जो है वो यूज किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा एक धातु अधातु है, याद रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, मेघ गर्जन का कारण है, जो थंडर होते हैं, जो बादल गरजते हैं, उसका कारण क्या होता है? तो उसका कारण दरअसल होता है जो विपरीत आवेश होते हैं वो बादलों के मिलने के कारण वातावरण में आघात तरंगा जो है वो उत्पन्न करते हैं। तो विपरीत आवेश हुए मतलब प्लस माइनस हुए, तो आपने देखा होगा अब इलेक्ट्रिक है तो आप देखोगे वहाँ पर भी प्लस माइनस आप जोड़ोगे तो वहाँ पर क्या होता है, स्पार्किंग होती है, तो वही जो है बादलों में होता है। तो क्या होता है, विपरीत आवेश के कारण बादलों के मिलने के कारण वातावरण में आघात तरंगें जो है वो बनना होता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, जब आप बाहर खुले में हैं और वहाँ तूफान आ रहा है तो आपको क्या करना चाहिए? तो जब भी आप कभी बाहर में हो और तूफान आ रहा है वहाँ पर, तो आपको जो है वो ज़मीन पर सिर्फ बैठ जाना चाहिए, पालथी मारकर बैठ जाना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है यहाँ पर, तरल दबाव को मापने के लिए प्रयोग किए जाने वाला उपकरण। तो तरल दबाव यहाँ पर लिक्विड प्रेशर को मापने के लिए हम यूज करते हैं मैनोमीटर। तो इसका आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन। देखिए हाइड्रोमीटर और मैनोमीटर में कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। लिक्विड प्रेशर के लिए हम मैनोमीटर का यूज करते हैं और हाइड्रोमीटर का जो है वो डेंसिटी के लिए, लिक्विड की डेंसिटी के लिए हम यूज करते हैं। ओके, वायु का प्रेशर के लिए बैरोमीटर का, लैक्टोमीटर जो है वो दूध में कितना पानी मिला है तो इसका पता करने के लिए लैक्टोमीटर का यूज करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर, डेंगू वायरस ये का वाहक है। तो जो डेंगू वायरस है उसे कौन लेकर चलता है? तो जाहिर सी बात है वो मच्छर के द्वारा होती है, और मच्छर जो रहता है वो मादा एंडीज मच्छर रहती है, एडीज मच्छर रहती है, ठीक है। तो ये क्या रहता है, जो आर्टिफिशियली कलेक्शन जो रेन वाटर होता है वो लेकर चलता है और जिसकी वजह से जो है वो डेंगू वायरस को फैला देता है। तो मादा एंडीज मच्छर, इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन। महिला एनोफिलीजा मच्छर, ये क्या करता है, महिला एनोफिलीजा मच्छर ये जो साफ पानी जो रहता है वहाँ से जो है कलेक्ट करता है और ये मलेरिया फैलाता है। ओके, ये मलेरिया फैलाता है, ठीक है। एक और होता है मादा क्यूलेस, क्यूलेक्स करके होता है, क्यूलेक्स, मादा क्यूलेक्स मच्छर होता है, ये गंदा और संक्रमित पानी जो है वो कलेक्ट करता है, जिसकी वजह से ये रोग फैलाता है। जो फायरेलिया करके जो है वो एक रोग होता है, ये फैलाता है। तो इन तीनों को याद रखना है। मादा एनफिलीजा मच्छर क्या होता है? मलेरिया फैलाता है। एंडीज जो मच्छर होता है, मादा एंडीज मच्छर, ये डेंगू हुआ, चिकनगुनिया हुआ, तो ये भी फैलाता है। जीका वायरस हुआ, तो ये सब जो है वो मादा एंडीज मच्छर। और मादा क्यूलेक्स मच्छर क्या होता है? जो गंदा संक्रमित पानी से कलेक्ट करके नहीं जो है वो फाइलेरिया फैलाता है। तो इन सभी को याद रखना है। ओके, तो ये थे 25 क्वेश्चन। आई होप जितने भी क्वेश्चन मैंने यहाँ पर 25 कराए हैं आपको अच्छे से समझ आए होंगे। अच्छे से समझ में आए तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंडों के साथ शेयर ज़रूर कर दिया करें, जिससे कि हमें मोटिवेट मिलता है। आपका एक लाइक बहुत ही ज़रूरी होता है हमारे लिए और हमें भी जो है वो अच्छा लगता है। जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में एक बेल आइकन बन के आएगी उस पर भी क्लिक कर लीजिएगा, जिसके माध्यम से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.